Friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में जो आपका बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल का फर्स्ट शिफ्ट और '2nd Shift का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, तो 23 दिसंबर 1st Shift और 2nd Shift में पूछे गए सभी क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था, बिंबिसार किस वंश का शासक था? तो बिंबिसार हर्यक वंश का शासक था। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे भगवान पार्श्वनाथ। तो पार्श्वनाथ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाओं का क्रम टेढ़ी मेढ़ी होने का प्रमुख कारण क्या है? दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाओं का क्रम टेढ़ी मेढ़ी होने का प्रमुख कारण है विशाल महासागरीय विस्तार के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया जा सकता है? सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश और उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है ओम मीटर। सो गाइस, अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भू संतुलन शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो भू संतुलन शब्द का प्रयोग सबसे पहले क्लेरस स्टेटन ने सन उन्नीस सौ नवासी में किया था। तो क्लेरस स्टेटन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो भारत में हरित क्रांति के जनक है नॉर्मन बोरलॉग। तो नॉर्मन बोरलॉग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सुगौली की संधि कब हुई थी? तो सुगौली की संधि 4 मार्च 1816 ईस्वी को हुई थी। तो 4 मार्च 1816 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ईंधन जिसका आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इसके पास कितने सहसंयोजक बंध हैं? तो इसके पास कुल 7 सहसंयोजक बंध हैं। तो 7 संयोजक बंध आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य के बाद बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में नए स्तरों की खोज की है? हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के नए स्तरों की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? सो गाइस, राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना मार्च उन्नीस सौ तिरसठ में की गई। तो मार्च उन्नीस सौ तिरसठ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विभवांतर का ताप किस यंत्र द्वारा की जाती है? तो विभवांतर का ताप जो है ये वोल्ट मीटर के द्वारा मापी जाती है। तो वोल्ट मीटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था 150 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या है? तो 150 से छोटी सभी प्राकृतिक संख्याओं का औसत होता है 75, तो 75 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो गाइस राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है, तो 29 अगस्त आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? देखिए सार्क के कुल 8 सदस्य हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो सार्क की स्थापना आठ दिस-, आठ दिसंबर 1985 को हुई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, समीर वी कामत किस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण पद धारण किए हुए हैं? देश के प्रतिष्ठित वैज्ञानिक डॉक्टर समीर वी कामत को रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग का सचिव तथा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन, गन्ने में प्रति हेक्टेयर उत्पादन की दृष्टि से कौन सा राज्य प्रथम स्थान रखता है? तो गन्ने में प्रति हेक्टेयर उत्पादन की दृष्टि से उत्तर प्रदेश जो है ये प्रथम स्थान रखता है, तो उत्तर प्रदेश आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सभी बच्चे वीडियो को लाइक कर दिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, हेलसिंकी की किसकी राजधानी? तो गाइस हेलसिंकी फिनलैंड की राजधानी है, तो फिनलैंड आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बीटा क्षय किसका एक परिणाम है? तो बीटा क्षय किसका एक परिणाम? तो बीटा क्षय कमजोर परमाणु बलों के कारण होता है, तो ऑप्शन में आपका दुर्बल नाभिकीय बल जो था वो करेक्ट था आपका। अगला क्वेश्चन, गांव स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष को किसके द्वारा चुना जाता है? तो गांव स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष को लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक स्व प्रतिरक्षा विकार जो तंत्रिका पेशी संधि को प्रभावित करता है, इससे कमजोरी और कंकाली पेशियों का पक्षपात होता है, वह है? तो वह है माइस्थेनिया ग्रेविस। तो माइस्थेनिया ग्रेविस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो गाइस अगला क्वेश्चन पूछा गया था, तंजौर का राजेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तो तंजौर का राजेश राजराजेश्वर जो मंदिर है चोल सम्राट राज राजा प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। तो चोल सम्राट राज राजा राज राजा प्रथम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, शैवाल तथा कवक के मध्य सहजीविता क्या कहलाती? तो शैवाल तथा कवक के मध्य सहजीविता कहलाती है लाइकेन। तो लाइकेन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, लैक्टिक एसिड किस प्रकार के समावयता को दर्शाता है? तो लैक्टिक एसिड जो है ऑप्टिकल समावयता को दर्शाता है। तो ऑप्टिकल समावयता आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भगत सिंह का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो भगत सिंह का जन्म बंगा गांव में हुआ था। तो बंगा गांव आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से किसने on board test trial and trial my years in VVCI आत्मकथा लिखी है? रत्नाकर शेट्टी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने on board test trial and trial my years in VVCI आत्मकथा लिखी है। राजाजी राष्ट्रीय पार्क, राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है, तो राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है एशियाई हाथियों के लिए, तो एशियाई हाथी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाषा सम्मान, भाषा सम्मान पुरस्कार दिया जाता है, तो भाषा सम्मान पुरस्कार साहित्य अकादमी के द्वारा दिया जाता है, तो साहित्य अकादमी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सुभाष, सुभाष बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 के विजेता कौन है? तो सुभाष बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 के विजेता हैं विनोद शर्मा, तो विनोद शर्मा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से किस देश का मानव विकास सूचकांक में 2021 में भारत से ऊंचा स्थान है? किस देश का? श्रीलंका का मानव विकास सूचकांक में 2021 में जो सबसे ऊंचा स्थान है भारत से भी। गांव स्तर पर पंचायत के अध्यक्ष को लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है, ये क्वेश्चन जो है रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रकाशिक तंतु में प्रकाश का संचरण किस सिद्धांत के अनुसार होता है? तो प्रकाशिक तंतु में प्रकाश का संचरण, प्रकाशित तंतु में प्रकाश का संचरण प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के सिद्धांत पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सी संस्था भारत की राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी तैयार करने के लिए उत्तरदायी है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन भारत की राष्ट्रीय लेखा सांख्यिकी तैयार करने के लिए उत्तरदायी है, तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सी प्रतिरोधकता की एक इकाई है? प्रतिरोधकता की इकाई होती है ओम मीटर, तो ओम मीटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय खेल दिवस ये कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस जो है गाइस ये 29 अगस्त को मनाया जाता है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सो गाइस, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि बेलारूस की राजधानी क्या है। देखिए गाइस, बेलारूस की राजधानी है मिन्स्क। बात करें बेलारूस की मुद्रा की तो बेलारूस की मुद्रा है बेलारूसी रूबल। अफीम की संधि किसके बीच हुई थी? देखिए, पहला अफीम युद्ध नानकिन की संधि द्वारा समाप्त हुआ 1842 में ग्रेट ब्रिटेन और चीन के बीच इस पर हस्ताक्षर किए गए थे।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अलीनगर की संधि किसके बीच हुआ था? 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब मिर्जा मोहम्मद सिराजुद्दौला के बीच अलीनगर की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बीसीसीआई के चेयरमैन कौन है? तो गाइस बीसीसीआई के चेयरमैन रोजर बिन्नी, तो रोजर बिन्नी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंडा का उत्पादन में भारत की रैंक क्या है? तो अंडा उत्पादन में भारत की रैंक है तीसरी। अंडा उत्पादन में विश्व में भारत का स्थान तीसरे नंबर पर है। भारत ने दो हज़ार बीस इक्कीस में एक सौ बाईस दशमलव ग्यारह बिलियन अंडे का उत्पादन किया था। पनामा की राजधानी क्या है? तो गाइस पनामा की राजधानी है पनामा सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सत्ताईसवां कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो सत्ताईसवां कांग्रेस का अधिवेशन बांकीपुर में हुआ था सन 1912 में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गरीबी हटाओ नारा किस पंचवर्षीय योजना में? तो गरीबी हटाओ नारा पांच वर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना में है। कपास उत्पादन में सबसे अधिक किस राज्य में है? कपास उत्पादन सबसे अधिक महाराष्ट्र में है, तो महाराष्ट्र आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम पानीपत का युद्ध किनके बीच, सॉरी पानी प्रथम पानीपत का जो युद्ध हुआ था ये किसने जीता था? देखिए प्रथम पानीपत का युद्ध 21 अप्रैल 1526 को हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, और बाबर इस युद्ध में विजयी हुआ था। सो गाइस अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राष्ट्रपति का इम्पीचमेंट अनुच्छेद जो है किस अनुच्छेद में है? महाभियोग वो प्रक्रिया जिसका इस्तेमाल राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजों को हटाने के लिए किया जाता है। इसका जिक्र संविधान के अनुच्छेद इकसठ, एक सौ चौबीस, चार, पाँच, दो सौ सत्रह और दो सौ अठारह में मिलता है। महाभियोग प्रस्ताव सिर्फ तब लाया जा सकता है जब संविधान का उल्लंघन, दुर्व्यवहार या अक्षमता साबित हो गए हो। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, खरोष्ठी लिपि किसने शुरू किया? चीनी परंपरा के अनुसार इसका आविष्कार श्री खरोष्ठ ने किया था। लिपि के नाम से विपत्ति चाहे जो हो, इसमें संदेह नहीं है कि इस देश में यह उत्तर पश्चिम से आई और कुछ काल तक अशोक के अतिरिक्त मात्र विदेशी राजकुलों द्वारा उनके ही प्रभाव के क्षेत्र में प्रयुक्त होकर उनके साथ ही समाप्त हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कॉफ़ी उत्पादन में सबसे अग्रणी राज्य कौन सा है? भारत में कॉफ़ी का उत्पादन मुख्य रूप से दक्षिण भारतीय राज्यों के पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। यहाँ कुल बयासी सौ टन कॉफ़ी का उत्पादन होता है, जिसमें से कर्नाटक राज्य में अधिकतम तिरपन प्रतिशत, केरल में अट्ठाईस प्रतिशत और तमिलनाडु में ग्यारह प्रतिशत उत्पादन होता है। विक्टोरिया द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन था? मृत्यु और उत्तराधिकारी। उनके बेटे और उत्तराधिकारी एडवर्ड सप्तम उनके पति के घर सक्से कोबर्ग और गोथा के थे।
अनुच्छेद पचहत्तर दो में क्या है? मंत्रियों के संबंध में अन्य प्रावधान। अनुच्छेद पचहत्तर देखिए, पहला है प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर की जाएगी। दूसरे में क्या है? मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। देवेंद्र झाझरिया को कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो देवेंद्र झाझरिया को पद्म भूषण पुरस्कार जो है दिया गया है। कैग का कार्यकाल, किसी भी कैग प्रमुख का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की उम्र जो पहले होगा की अवधि के लिए राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। संस्था, केंद्र अथवा राज्य सरकार के अनुरोध पर किसी भी सरकारी विभाग की जांच कर सकती है। अनुच्छेद 148 के अनुसार भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा। किप कहाँ की करेंसी है? कुवैती दिनार दुनिया की सबसे ताकतवर मुद्रा है। इस, इसका करेंसी कोड के डब्ल्यू डी है। आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि एक कुवैती दिनार की वैल्यू आज के समय में तीन दशमलव छब्बीस अमेरिकी डॉलर यू एस डी है। अगर भारतीय मुद्रा में देखें तो एक कुवैती दिनार की वैल्यू दो सौ उनसठ दशमलव बावन रुपये के बराबर है। हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो हाई कोर्ट की स्थापना अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। पंचायत का अध्यक्ष कौन होता है? तो पंचायत का अध्यक्ष सरपंच होता है। दूध, दुग्ध डेयरी सहकारिता की स्थापना बिहार में कब हुआ था? तो दुग्ध डेयरी सहकारिता की स्थापना बिहार में सन 2014 में हुई थी। अमृत प्रीतम का संबंध किससे है? अमृता प्रीतम उन्नीस सौ इक्यानवे से 2005 पंजाबी के सबसे लोकप्रिय लेखकों में से थीं। पंजाब भारत के गुजरांवाला जिले में पैदा हुई अमृता प्रीतम को पंजाबी भाषा की पहली कवयित्री माना जाता है। उन्होंने कुल मिलाकर लगभग सौ पुस्तकें लिखी हैं, जिनमें से उनकी चर्चित आत्मकथा रसीदी टिकट भी शामिल है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पीएम सुरक्षा बीमा योजना की उम्र सीमा, तो पीएम सुरक्षा बीमा की उम्र सीमा है अठारह से सत्तर वर्ष। अगला क्वेश्चन, गांधी जी कौन सा आंदोलन चोरी चो, चोरी चौरा कांड में वापस ले लिया था? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन जो है चौरी चौरा कांड में वापस ले लिया था। ब्रिक्स सम्मेलन 2022 कहाँ हुआ था? तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 23 से 24 जून 2022 को चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की अध्यक्षता में आयोजित चौदहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में वर्चुअल माध्यम से भारत की भागीदारी का नेतृत्व किया। दुग्ध उत्पादन में भारत का न-, नंबर वन देश। दुग्ध उत्पादन के मामले में भारत दुनिया में शीर्ष स्थान पर है। आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020 में वैश्विक स्तर पर सालाना 880 मिलियन टन से अधिक दूध का उत्पादन हुआ है, जिसमें से एक सौ चौरासी मिलियन टन से अधिक दूध का भारत में हुआ, जो कुल दूध उत्पादन का सबसे अधिक बाईस फीसदी था। एच I V virus क्या होता है? एड्स एक वायरस के कारण होता है जिसे ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस या एच I we कहा जाता है। H I V C D four D नामक कोशिका है जो शरीर से लड़ने वाली बीमारियों की मदद के करने के लिए महत्वपूर्ण विशिष्ट रक्त कोशिकाओं को नष्ट करके मानव शरीर को नुकसान पहुंचाती हैं। प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण किस अनुच्छेद में? तो प्रधानमंत्री शपथ ग्रहण अनुच्छेद चौहत्तर में है। आनंद मठ कौन सी भाषा में लिखा गया? आनंद मठ बांग्ला भाषा का एक उपन्यास है जिसकी रचना बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अठारह में की थी। इस कृति का भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता के क्रांतिकारियों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इसी उपन्यास से लिया गया है। छपते ही यह पुस्तक अपने कथानक के चलते पहले बंगाल और कालांतर से समूचे भारतीय भारतीय साहित्य व समाज पर छा गई। कंफर्ट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरासी में। कौन सी समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं? संसदीय समिति से तात्पर्य उस समिति से है जो सभा द्वारा नियुक्त या निर्वाचित की जाती है अथवा अध्यक्ष द्वारा नाम निर्देशित की जाती है और अध्यक्ष के निर्देशानुसार कार्य करती है तथा अपना प्रतिवेदन सभा को या अध्यक्ष को प्रस्तुत करती है और समिति का सचिवालय लोकसभा सचिवालय द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। मद्रास में कौन सा महोत्सव मनाया जाता है? मद्रास संगीत अकादमी एवं मगर्जी महोत्सव। मगर्जी उत्सव का उद्भव 1927 में हुआ जब इसे प्रथम बार मद्रास संगीत अकादमी की पहली वर्षगांठ मनाने के लिए मनाया गया था। शीघ्र ही इस अवधारणा को अन, कई अन्य संगठनों द्वारा भी चुना गया जो शहर के विभिन्न हिस्सों में कला उत्सवों के आयोजन हेतु उत्तरदायी थे। क्वेश्चन पूछा गया था चीता किस राज्य में रखा गया? अफ्रीका अफ्रीका के नामीबिया से लेकर भारत के मध्य प्रदेश स्थित कूनो नेशनल पार्क तक चीतों के आने और उनके यहाँ शुरुआती दिनों में रहने की पूरी कहानी। चीतों के अफ्रीका से लाना कोई आसान काम नहीं था। सबसे पहले नामीबिया के अलग अलग इलाकों से तीन नर और पांच मादा चीताओं को खोजा गया। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।